बॉलिवूट के सूपरस्टार सलमान खान और कटरिना कैफ जो की अपनी आने वाली फिल्म टाइगर 3 के लिए खुद को प्रिपेर कर रहे हैं और इस फिल्म की जो शूटिंग है वो मार्श मंत में शुरू हो जाएगी और इस फिल्म को लेकर बहुत बड़ा खुलासा हुआ जिसमें इस फिल्म के विलान पर खुलासा हो चुगा था कि आकरकляर इस फिल्म में धंदार विलन का रोल प्ले करेंगे वो होंगे बॉलिवोड के सीरियल किसर इमरान हाश्मी और इमरान हाश्मी जिनके खुद में एक मैसिभ फाण अपॉल्लविंग है इमरान हाश्मी को बहुत सारे उनके fans है, जो कि उन्हें बहुत पसंद करते हैं, उनके films को देखना बहुत पसंद करते हैं, लेकिन अब ये news इसलिए special बन गई जी, क्योंकि इमरान हाश्मी एक तो villain का role play करेंगे, साथ ही साथ वो सलमान खान के opposite में देखेंगे, ये काफी एक excited वाली feeling थी, fans के म साथे कि Bollywood Hangama के एक report के मताबिक, एक interview के दोरान, इमरान हाश्मी से पूछा किया, कि आपको कैसा लग रहा है, और आपको क्या reaction है, कि आप villain का role play करेंगे, tiger 3 के लिए, जिस पर इमरान हाश्मी जिन्होंने कहा, my lips are sealed, no comments, जी हां, उन्होंने कहा कि my lips are sealed, मेरे पास कोई comment नह क्याते हैं, I have no idea if I am doing it, I have heard it from you guys, I don't know where is this news came out from, my manager called me up in the morning and said that you are doing this film, I said it's news to me and he said it's news to me, to him too, I was like who broke this story, one journalist broke it in the morning after that everyone followed and everyone carried it, उन्होंने ये कहा है, कि ये, उनको कोई idea नहीं है, कि क्या वो इस film में, कोई role play कर भी रहे हैं या पिर नहीं, वो कहते हैं कि ये तो story मैंने, आप सबसे मैंने इस story को सुना है, वो ये भी कहते हैं, कि उनके manager ने उन्हें morning में call किया, और कहा कि आप क्या आप ये film कर रहे हैं जिस पर इम्रान हाश्मी जो कि कहते हैं कि मुझे नहीं पता क्या तुम्हें पता है जिस पर उन्होंने का कि उनके लिए ये एक news है और जिस पर उन्होंने का कि उनके major के लिए ये एक news ही थी वो कहते हैं कि उनको ऐसा लगता है कि किसी journalist ने इस story को broke किया है एक तरह से इस story को फैलाया है और उसी जनलिस्ट की स्टोरी पर सब ने उस जनलिस्ट को फॉलो करना शुरू कर दिया और एक खबर बना दी कि इमरान हाश्मी जो की विलन का रोल प्ले करेंगे टैगर 3 में इमरान हाश्मी जिनके करियन में उन्होंने कई ग्रेशेट की करेक्टर को प्ले किया है और जब उनसे पूछा गया कि क्या उन्होंने इन करेक्टर को एंजोई किया है क्या उन्होंने आपने यह जो ग्रेशेट की जो उनके करेक्टर है यह उन्होंने पसंद भी आया है जिस पर वो कहते हैं कि I like to play characters that I can defend and justify grey in that at least both the guys were grey it is interesting I always wanted to play like a battle but not a unidimensional note there is need to be reason for him being the way it has to be justified so उन्होंने अपने रोल पर यही बातों को reveal किया है कि वो अपने रोल को defend कर सकते हैं justify कर सकते हैं वो इस तरह के किरदारों को करना पसंद करते हैं so यह सब बड़े खुलासे और Tiger 3 पर इमरान हश्मी ने खुलासा किया है काफी चौकाने वाला खुलासा है जिस पर अब फैंस का शायद दिल तूट सकता है कि क्या इमरान हश्मी विलन का रोल प्ले नहीं कर रहे हैं टाइकर 3 में जिस पर उन्होंने यह जो खुलासा किया है काफी जादा एक शौकी वाला खुलासा है इमरान हश्मी के फैंस के लिए आप कहा कर चाहेंगे हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अपडेट्स के लिए